Hello friends, अगर आप Facebook application को use करते हैं और उस पर आपको कोई भी वीडियो अच्छी लग जाती है, उसे आप download करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो आपको life proof बताने वाला हूँ, कि आप बहुत ही आसान तरीके से Facebook के किसी भी वीडियो को download कर सकते हैं, वो भी बिना किसी third party application के, त साथ ही इस चैनल पर अगर आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकर नहीं दुआएं, ताकि आने वाली वीडियो को notification आपको मिलता रहे, तो चलते हम वाल की स्क्रीन पर Facebook की किसी भी वीडियो को download करने के लिए सबसे पहले हम Facebook application को open करेंगे, open करने के बाद इससे login करेंगे, login करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का interface आजाएगा, यहाँ पर उपर की और आपको वीडियो को option देखने को मिल जाता है, इस पर click करेंगे, click करने के बाद आप आपके सामने बहुत सारे option देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पर आपको नीचे की और option मिल जाता है, copy link इस पर click करेंगे, click करते ही जो भी वीडियो आप डाउनलोड करना चाहते है तो उस वीडियो का link copy हो चुका है, अब हम किसी भी browser को open कर लेंगे, browser open होने के बाद सर्च ब जो भी आपने Facebook से वीडियो का link copy किया था, यहाँ पर वो paste करेंगे, paste करने को side में आपको download का button देखने को मिल जाता है, इस पर click करेंगे, download पर click करते ही जो भी वीडियो आप download करना चाहते थे, उसकी सारी details आपके सामने निकल कर आजाएगी, अब इसे download करना चाहते है तो download क करने के लिए नीचे आपको option लिए डाउंडोड वीडियो इन normal quality, अगर आप normal quality से download करना चाहते है तो first option पे click करेंगे, अगर आप high quality में डाउंडोड करना चाहते है, तो second option पे click करेंगे, तो मैं इस वीडियो को यहाँ पर high quality में download करना चाहता हूं, तो यहाँ पर download video in HD quality पे क्लिक कर लेता हूँ क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस त्रीक के एड्स देखने को मिल जाते हैं आप र ख्लोज के औप्शन पर क्लिक करेंगे क्लिक करती ही जो भी वीडियो आप डाउनलोड करना चाहते दो वह डाउनलोड होना स्टार्टिंग हो चुकी है अब इस बीड करते ही जो भी वीडियो आप डाउनलोड करना चाते हैं यहां से आप देख सकते हैं यानि कि वो वीडियो सक्सेजबुली डाउनलोड होच किये अगर आप इसे प्ले करना चाते हो तो यह पर आपको प्ले का बटन देखने को मिल जाता है इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक क